जय हिंद साथियों, नमस्कार। सभी अभ्यर्थियों को नमस्कार। आज एक नई जानकारी के साथ मैं हाजिर हूं प्राध्यापक शांतिलाल बिश्नोई और आप देख रहे हैं हिंदी का विश्वसनीय channel SLB Hindi tricky YouTube channel. साथियों, आज हम बात करेंगे जिनका हम धड़ल्ले से प्रयोग करते हैं, लेकिन उनका प्रयोग कहाँ होता है, कहाँ नहीं होता है, इस बात से हम बिल्कुल बेखबर रहते हैं। तो ऐसे ही तीन शब्द, जिसमें पहला शब्द है इसीलिए, दूसरा है इसलिए और तीसरा है क्योंकि। इन तीनों शब्दों का प्रयोग किन स्थितियों में होता है, किन विशेष परिस्थितियों में होता है, इस वीडियो में हम विभिन्न उदाहरणों के माध्यम से यह बात जानेंगे। आम तौर पर रोजमर्रा की जिंदगी में हम इन शब्दों का कई बार प्रयोग करते हैं, लेकिन इनका प्रयोग कहाँ होना चाहिए इस बात से हम बिल्कुल बेखबर हैं। तो यहाँ कुछ उदाहरणों के द्वारा मैंने आपके सामने यह संपूर्ण बात है वो प्रस्तुत की है, चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो सबसे पहले अपन बात करेंगे पहले पॉइंट की, इसीलिए और इसलिए में क्या अंतर है। इसीलिए और इसलिए में क्या अंतर है। तो साथियों, पहली बात है इसीलिए है वो किसी विशेष प्रयोजन के लिए काम में लिया जाता है, जहां पर कोई विशेष कारण हो, विशेष कारण होता है तो वहां पर इसीलिए का प्रयोग किया जाता है। और जब कारण है वो सामान्य होता है, सामान्य कारण होता है तो वहां पर बात की जाती है या प्रयोग में लिया जाता है, वो लिया जाता है इसलिए। तो इस उदाहरण में आप देख सकते हैं, इस उदाहरण के द्वारा आप यह संपूर्ण बात आसानी से समझ जाएंगे। जैसे मैंने उदाहरण दिया है, आपको आज ऑफिस जाना था इसलिए। देखिए, अब आपको आज ऑफिस जाना था इसलिए मैंने खाना जल्दी बनाया, मतलब एक सामान्य सा कारण है। आज आपको ऑफिस जाना था इसलिए मैंने खाना जल्दी बनाया और इसीलिए टैक्सी बुलाई। अब विशेष कारण यह है, विशेष प्रयोजन यह है, जब किसी कारण पर जोर देकर कोई बात कही जाती है, जोर देकर। अब देखिए, इस वाक्य से आपको सीधा पता लग रहा है कि आपको आज ऑफिस जाना था इसलिए मैंने खाना जल्दी बनाया, इसलिए मतलब सामान्य कारण, और इसीलिए, और इसीलिए टैक्सी बुलाई। दूसरा उदाहरण आप यूं समझ सकते हैं कि आज आप आने वाले थे इसलिए मैं घर रुका और इसीलिए अन्य लोगों को भी रोका। ये उदाहरण इस प्रकार भी बन सकता है। तो साथियों, यहाँ पर इसलिए का प्रयोग कहाँ होता है, इसीलिए का प्रयोग कहाँ होता है, ये इस उदाहरण से आप भलीभांति सीख गए होंगे। और नोट शीर्षक में मैंने कुछ क्लियर किया है कि इसीलिए का प्रयोग सामान्य कारण में किया जाता है। किसमें? इसीलिए का प्रयोग, इसलिए का प्रयोग सामान्य कारण में किया जाता है, जबकि इसीलिए का प्रयोग विशेष कारण में किया जाता है। तो इसलिए का प्रयोग सामान्य कारण में और इसीलिए का प्रयोग विशेष कारण में किया जाता है। अब बात करते हैं इसलिए और क्योंकि। कई जगह हम इन शब्दों को काम में लेते हैं। कहीं मन हो गया अपन तो हमने इसलिए ले लिया, कहीं मन हो गया तो हमने क्योंकि ले लिया। लेकिन साथियों, इस प्रकार का प्रयोग करना हिंदी की दृष्टि से अशुद्ध है। तो कहां करें इनका प्रयोग? जैसे मैंने एक उदाहरण दिया है, उससे पहले अपन देख लेते हैं नोट। इसलिए का प्रयोग कारण के अर्थ में, और कारण भी कैसा, हमने ऊपर पढ़ा था सामान्य कारण। इसलिए का प्रयोग कारण के अर्थ में, जबकि क्यों का, क्योंकि का प्रयोग परिणाम के अर्थ में किया जाता है। एक का कारण के अर्थ में, एक का परिणाम के अर्थ में। उदाहरण देखिए, आज मैं विद्यालय इसलिए नहीं गया, मतलब कारण है, आज मैं विद्यालय इसलिए नहीं गया क्योंकि आज अवकाश था। परिणाम क्या निकला? अवकाश। मैं आज विद्यालय नहीं गया। अब देखिए, मैं आज विद्यालय नहीं गया क्योंकि आज अवकाश था। वाक्य इस प्रकार भी बन सकता है। वाक्य इस प्रकार भी बनता है कि आज मैं विद्यालय इसलिए नहीं गया, कारण बताया है, इसलिए नहीं गया क्योंकि आज अवकाश था। तो क्योंकि का संबंध होता है वो होता है परिणाम से। किससे? परिणाम से। परिणाम क्या निकला कि आज अवकाश था। और इसलिए का संबंध होता है वो होता है कारण से। किससे? कारण से कि विद्यालय नहीं गया, ये कारण है। मैं आज विद्यालय नहीं गया, किस कारण से नहीं गया? क्योंकि उसका परिणाम यह है कि आज अवकाश था। अब नोट में आपने पढ़ा होगा कि इसलिए का प्रयोग कारण के अर्थ में, इसलिए का प्रयोग कारण के अर्थ में, जबकि क्योंकि का प्रयोग परिणाम के अर्थ में किया जाता है। तो साथियों, इस नई जानकारी में आपने तीन शब्द सीखे, इसीलिए, इसलिए और क्योंकि। इनका प्रयोग कहां कहां होता है एक बार पुनः बता देता हूं।
इसीलिए का प्रयोग विशेष कारण के अर्थ में जब हम ज़ोर देकर किसी विशेष कारण को उद्घाटित करते हैं तो वहाँ पर इसीलिए का प्रयोग किया जाता है। इसलिए का प्रयोग सामान्य कारण में किया जाता है। जब कोई कारण बताया जाता है, जैसा आपने इस उदाहरण में देखा, आपको आज ऑफ़िस जाना था, इसलिए मैंने खाना जल्दी बनाया। सामान्य सी बात है, और इसीलिए टैक्सी बुलाई। तो यहाँ हम ज़ोर देकर कह रहे हैं, इसलिए इसलिए और इसीलिए में यह सामान्य सा एक मामूली सा फ़र्क है, लेकिन फ़र्क ज़रूर है, दोनों एक जैसे कतई नहीं है। इसके बाद हमने पढ़ा कि इसलिए और क्योंकि में क्या अंतर है। इनका प्रयोग हम अक्सर समान अर्थ में कर लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि इसलिए का प्रयोग है वो कारण के अर्थ में किया जाता है, जबकि क्योंकि का अर्थ है, क्योंकि का प्रयोग है वो परिणाम के अर्थ में किया जाता है। हमने उदाहरण के द्वारा भी भली भांति समझा कि आज मैं विद्यालय इसलिए नहीं गया क्योंकि आज अवकाश था, या अपन यह कह सकते हैं कि आज मैं घर से बाहर इसलिए नहीं निकला क्योंकि बाहर बारिश हो रही थी। तो इस प्रकार आप इन दोनों शब्दों में भेद कर सकते हैं। तो साथियों, उम्मीद करता हूँ कि इसके बारे में अब न तो आपको कोई भ्रम होगा, न आपकी कभी कोई भूल होगी और न हिंदी लिखने में आप इन शब्दों को लेकर कोई त्रुटि करेंगे। तो कैसा लगा आज का ये वीडियो? कमेंट सेक्शन में एक प्यारा सा कमेंट जरूर दें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को पूरा देखें और बहुत ही ज्ञानवर्धक जानकारी है, साथियों को शेयर करना भी नहीं भूलें। और यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करके इसके नियमित सदस्य भी जरूर बने। मिलेंगे किसी और ऐसी ही ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ, तब तक आइए चाहूंगा। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।